Hello friends, Raj academy में आपका स्वागत है और हम देख रहे हैं वर्ब्स को past tense में किस तरीके से एक्सप्रेस किया जाता है। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि इन सारी चीज़ों को समझना ज़रूरी है। जैसे आज हम देखेंगे पास्ट कंटिन्यूअस टेंस और फिर हम उसी फॉर्मूले पर काम कर रहे हैं। That formula is to see things in the affirmative sense, negative and interrogative. No, तीन हिस्सों में हम देख रहे हैं और जो एक्सक्लेमेटरी हिस्सा है जो है और इंपरेटिव जो हिस्सा है उसको हमने थोड़ा सा दरकिनार कर दिया है, उसको अलग कर दिया है। ये करने की वजह भी है क्योंकि जब हम टेंस की बात कर रहे हैं तो पर्टिकुलरली इन द टेंस, और जब हम वर्ब्स की बात कर रहे हैं तो मेनी types of verbs हम देख रहे हैं, बहुत सारे प्रकार के क्रियापद देख रहे हैं। और जहां तक इंपरेटिव सेंटेंस का सवाल है वहां पर सिर्फ एक ही टाइप का वर्ब चलता है, that is called the root verb, इसीलिए इसको यहाँ पर नहीं लिया गया है। एंड एक्सक्लेमेटरी क्यों नहीं लिया गया है? क्योंकि एक्सक्लेमेशन में सिर्फ हमारी व्हाट से एक्सप्रेशन होती है, you know, means something is very exciting, very surprising, very threatening, very dreadful, very terrible, very happy, sorrowful. ये सारी बातों को बताने के लिए सिर्फ वो एक्सप्रेशन होता है, इसलिए उसको यहाँ पर बिल्कुल भी स्थान नहीं दिया गया है। दो तरह का सेंटेंस प्रकार है यहाँ पर, और जो तीसरा है negative. Negative is only the mood of the sentence, mind of the sentence, you know, means ये जो अफर्मेटिव है इसी को नेगेटिव में हम तब्दील कर देते हैं बस। जैसे देखते हैं पास्ट कंटिन्यूअस टेंस। नो, आज हम देखने वाले हैं what is past continuous tense. अब ये देखना जरूरी क्यों है फ्रेंड्स? uh, मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब आप अपनी पढ़ाई को आगे बढ़ा रहे हो, लॉजिकली आप आगे जा रहे हो, तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि grammar में हमेशा आपको कंपेयर कर कर बातें समझनी पड़ती हैं। So there must be the comparison between past continuous tense and present continuous tense. Past continuous tense को क्यों इस्तेमाल किया जाता है? Means we always go for the two things. जब हम टेंसेस या कोई भी चीज सीखते हैं तो हम दो बातें सीखते हैं, one is form and other is the function of that form. Form बोले तो जो फॉर्मूला होता है हमारा उसको हम फॉर्म बोलते हैं, and function is the kind of a context we use that sentence in. Means जिस कॉन्टेक्स्ट में उस सेंटेंस को हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम फंक्शन के तौर पर मीन्स कहते हैं। जैसे देखते हैं आई और ही और शी और इट, ऐसे कुछ ले लिए गए नो कि I was, he was, she was and it was. अब यहाँ पर क्यों हमने ये नहीं ले लिया, दे नहीं लिया, क्यों हमने यू नहीं लिया, नो, क्यों हमने वी नहीं लिया? So this is very simple. ये हमने फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टैंडर्ड में सीख कर छोड़ दिया है कि only with singular pronouns we use was immediately after that and we cannot use was with plural pronouns, no? या फिर सेकंड पर्सन सिंगुलर जो है यू, इसके साथ भी हम इसको इस्तेमाल नहीं करते। मैं बार-बार इन बातों का जिक्र कर रहा हूँ कि जब आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो तो इस पढ़ाई को जारी रखते वक्त आपको हमेशा आपका जो कॉमन सेंस है, जो लॉजिकल माइंड है आपका, उसको बरकरार रखना है, उसको संभाल कर रखना है, उसको जागृत रखना है। तभी आप सही तरीके से, not only the matter of grammar, ऐसे मैं सिर्फ ग्रामर की बात नहीं कर रहा हूं। ग्रामर इसलिए हमें आना चाहिए ताकि हमारी जो पढ़ाई है और उस पढ़ाई से आने वाले जो मीनिंग्स है वो पक्के हो पावे, और वो पक्के होने की वजह से हमारा पढ़ाई में मन लगा रहेगा। So this is the only thing. Grammar के ऊपर मैं इतना जोर देकर बात कर रहा हूँ। शायद हम पॉलिटिक्स को लेकर बात करेंगे, पॉलिटिकल, पॉलिटिक्स के कुछ वीडियोस रहेंगे, इकोनॉमिक्स के कुछ वीडियोस रहेंगे, हिस्ट्री के कुछ वीडियोस रहेंगे। जो भी किताबें आप पढ़ रहे हैं उनके बारे में भी हम ज़रूर बातें करने वाले हैं इन, आ, राज एकेडमी के जरिए। सो लेट अस सी कि आई वॉज प्लेइंग, नो, एक सेंटेंस हो गया, ये बहुत सिंपल सा सेंटेंस है। I was playing, right? This is a very simple sentence. I was playing. अब ये आई एम प्लेइंग भी हो सकता है, आई हैव बीन प्लेइंग भी हो सकता है, आई हैड बीन प्लेइंग भी हो सकता है, आई विल बी प्लेइंग भी हो सकता है। फिर क्यों आई वॉज ही चुनते हैं हम? तो ये जो चुनने की जो वजह होती है वो वजह होती है the intention of the speaker, the intention of the writer while writing that sentence I was playing. You know, मैं फिर एक बार आपसे कहूंगा कि भाषा सिर्फ, आ, पढ़कर या सुनकर आप नहीं सीख सकते। भाषा आपको बोलनी भी चाहिए और भाषा आपने अच्छी तरीके से लिखनी भी चाहिए। तो आई वॉज प्लेइंग मीन्स ये क्या, I was playing, was playing means तब, दैट टाइम ये जो एक्शन है play, this action was going on, ये जो एक्शन है प्ले, यूँ चल रही थी उस वक्त। अगर समझो मैं अभी खेल रहा हूं तो मैं क्या कहूंगा, I am playing, correct? Yes, I am playing, मैं खेल रहा हूं, means action is going on now. लेकिन तब in the past, in some past when the action was going on, I was playing. अब इस I was playing के बाद I was not playing या was you play, was he playing, was I playing, was she playing, ये ऑटोमेटिकली आ जाना चाहिए, नो। इसको अब हम बहुत देर तक देखते नहीं रहेंगे क्योंकि हम इस फॉर्मूले को कंटिन्यूअसली देख रहे हैं। So I was playing itself is was I playing, itself is I was not playing, that's it. Okay, so this is so simple as such. मुद्दा क्या है कि जब आप I was playing को समझ लेते हो, no, my point is here, please today you pay attention to this aspect of learning. अगर आप I was playing को समझते हो तो इस प्लेइंग की जगह पर चाहे हजारों या लाखों वर्ब्स आ जाए, आपको वो हर बात समझ में आनी चाहिए। फिर it may be I was dancing, I was studying, I was, uh, uh, looking at certain things, I was attending the lectures, I was, uh, uh, eating, I was taking my food, I was drinking water, whatever, whatever comes. So इससे बदलाव कहाँ पर होगा? इसमें होगा। बदलाव कहाँ पर होगा? आई में होगा। एक तो सब्जेक्ट में बदलाव हो जाएगा या फिर वर्ब में बदलाव हो जाएगा। लेकिन जो फंक्शनल वर्ड है was, was is the functional word of past tense, past tense को दर्शाता है और उसके अनुसार जो रूट वर्ब है उसमें बदलाव आता है। वी कैनॉट से, हम ऐसा नहीं कह सकते I was play, no, I was play नहीं कह सकते हम, ये बिल्कुल नहीं कह सकते। लोग कहते हैं ना कि दुनिया में इम्पॉसिबल क्या है, तो मैं कहूंगा कि ये इम्पॉसिबल है। I was play बोलना ही इम्पॉसिबल है, you know, there are thousands and lakhs of things impossible in the world. दुनिया में लाखों इम्पॉसिबल बातें हैं, लेकिन उनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है। जहां तक हमारी क्षमताओं का, हमारे सपनों का, हमारे कुछ करने का सवाल है, इसको लेकर कोई बात इम्पॉसिबल नहीं है। लेकिन जो बात सिस्टम से जुड़ी है, you know, जो बात सिस्टम से जुड़ी है, ये सिस्टम है एक, grammar is a kind of a system, a systematic study of language. इसके लिए इसमें I was play बिल्कुल नहीं चलेगा।
I was playing चलेगा या I was played भी चलेगा। No, now let means look at this sentence, I was playing, ये तो आम है, कॉमन है, लेकिन I was played, sir I was played कैसे आएगा? तो I was played ये, मीन्स पैसिव वॉइस में हम इसको देखते हैं। यहाँ पर I is not a subject, I is an object. ये बातें हम नेक्स्ट इसमें करेंगे ज़रूर, जब हम, आ, do as directed की तरफ जाएंगे तब। सो I was playing, यहाँ पर मुझे रुक जाना चाहिए, आपको भी रुक जाना चाहिए। अगर आपको एक सेंटेंस जो है I was playing समझता है तो आपको दुनिया का कोई भी past tense का सेंटेंस समझ में आ सकता है। It is so simple. Alright, तो चलो आगे बढ़ जाते हैं। मैं, अ, डेलिबरेटली इतना रुक गया था इस सेंटेंस पर। मैं चाह रहा, चाहता हूँ, मैं चाह रहा था कि आप इन सेंटेंसेस की तरफ ध्यान दें। जैसे देखिए, मैं चाह रहा था, मैं चाह रहा था नो, तो I can not say I was expecting, जबकि ये सही सेंटेंस है, सिंटैक्टिकली इट इज करेक्ट, लेकिन, अ, कुछ grammar के कुछ खास रूल्स होते हैं। इन खास रूल्स में I was expecting नहीं कहते, I expected कहते हैं। ऐसे कुछ verbs होते हैं जिनको आईएनजी लगाकर हम बात नहीं करते, जबकि हम कंटिन्यूटी में बात करना चाहते हैं। No, even though, uh, you have in your mind to talk about the continuous action that might be going on in the, uh, immediate past और, uh, in the present और will be there in the future, but you cannot take ing form with expect. I was expecting, no, I expected. I was feeling, no, I felt. Uh, I was, uh, smelling, no, I smelled. I was, uh, uh, I was, uh, seeming, no, no, I, it was seeming, it seemed. Or I was, uh, mm, looking, I looked, no. ये कुछ बातें हैं। Uh, certain verbs are there, they do not take ing form while forming the sentence of this sort. Assertive type के या affirmative type के जब sentence बनाते हैं जिनमें हम past, past continuous tense का जिक्र करते हैं, तो जिक्र करते हुए भी हम उनको we don't say how are you, तो हम जनरली कहते हैं I am feeling good, ये गलत sentence. How are you, I am feeling good, no I feel good. लेकिन इंडियननेस में हमने इस बात को, हाँ, I am feeling good, मुझे अच्छा लग रहा है, तो अच्छा लग रहा है नहीं, मैं अच्छा हुआ, I feel good. So we can not take I N G with feeling that way. Feeling is a noun, भावना, लेकिन मुझे अच्छा लग रहा है इसके लिए I am feeling good, ये रॉन्ग सेंटेंस हो जाता है। आप ज़रा देखिए ज़रूर इसको। आगे बढ़ते हैं। And the usage, past continuous tense is used to express an action that was in progress at some point और over a period of time in the past. वही जो मैंने कहा था। It is used to express a frequently repeated past action. Mrs Khanna was all the time encouraging her children. Was all the time, was all the time. No, it is used to express frequently repeated पास्ट एक्शंस, जो एक्शंस पास्ट में फ्रिक्वेंटली रिपीट होती है उनके लिए भी ये, जैसे Mrs Khanna was all the time, अभी इस ऑल द टाइम को निकाल देते हैं, ओके, ये ऑल द टाइम क्यों लिया गया, लिया गया है? जस्ट टू से फ्रीक्वेंटली रिपीटेड के लिए, बताने के लिए कि ये frequently repeated action all the time, no, या फिर इसको पहले भी लिया जा सकता है ऑल द टाइम, या इसको आखिर में भी लिया जा सकता है। लेकिन एक अच्छा सेंटेंस बनाने के लिए आमतौर पर जो बातचीत होती है उसके लिए हमने इसको in the middle of was and encouraging में ले लिया है। Mrs Khanna was encouraging her students all the time, और Mrs Khanna was all the time encouraging her students, means हमेशा उनके स्टूडेंट्स को एंकरेज कर रही थी। Means that time it was a very frequent action of hers. Mrs Khanna की उस वक्त ये बहुत ही ज्यादा फ्रिक्वेंट एक्शन थी और इसके लिए Mrs Khanna was all the time encouraging her children. तो इसमें क्या होता है, grammar मैं जो देखता हूँ, grammar की तरफ मेरा खुद का as a student of English language and literature and also as a teacher of English language and literature, मैं grammar की तरफ ऐसे देखता हूँ कि grammar को आपको विजुअलाइज करते आना चाहिए। मिसेस खन्ना आपके आँख के सामने आ जानी चाहिए, ओ Mrs Khanna must be a very enthusiastic old teacher, young teacher, whatever is in your mind. और वो कुछ कंपटीशन चल रहा होगा, मिसेस खन्ना कोच रही होगी, उनके बच्चों ने पार्टिसिपेट किया है और उस वक्त आप ये बात देख रहे हो और वो अपने बच्चों को, स्टूडेंट्स को एंकरेज कर रही थी, ऐसा आपने देखा है या फिर आपको इसके बारे में पता है और ये बात आपने किसी और को मुझे बता दी, तो आपने बताया कि यार Mrs Khanna no, she was all the time encouraging her students. फिर ये हमेशा की भी बात हो सकती है या किसी एक खास, अ, ओकेजन पर भी ये बात हो सकती है। It is either और, it might be the case at certain point और it might be the case of her, uh, doing the action frequently, repeatedly, always, often, no, that is what. तो आपको इस तरीके से एक विजुअलाइजेशन जो है, ये विजुअलाइजेशन बहुत ज़रूरी हो जाता है। Visualization becomes important if you want to learn English grammar well. अगर आप चाहते हो कि आप सही तरीके से English grammar को परमानेंटली समझे, भाषा को परमानेंटली समझे, तो आपको उस बात को विजुअलाइज करते आना चाहिए। विजुअलाइजेशन एक ऐसी बात होती है कि आपका दिमाग फौरन उस सिचुएशन को तैयार करता है दिमाग में, और जैसे ही तैयार करता है दिमाग में तो आप फौरन उस तरीके से बात करना सीखते हो, समझते हो, या फिर पढ़ी हुई बात को आप ज़्यादा बेहतर तरीके से जान सकते हो। So that visualization is important. It is used to express the gradual development of action.
इसी तरीके से इसको कब यूज किया जाता है? Use to express the gradual development of an action. Action की जो धीरे धीरे होने वाली जो डेवलपमेंट है, जैसे the surface of the sea was turning orange. ये देखो, ये इसको विजुअलाइज करेंगे। The surface of the sea, ऐसे एक समंदर है और उसका सरफेस है, ओके। अब ये दिमाग के सामने लेकर आ जाओ आप, सरफेस ऑफ द सी, समंदर है, ओके, समंदर आ गया आपके दिमाग में, आपके आंख के सामने, आपके मन की आंखों के सामने। This is called conjuring up, इसको कॉन्ज्यूरिंग अप कहते हैं, नो। विजुअलाइज करो कि समंदर आ गया आपके सामने। The surface of the sea, किसका सरफेस ऑफ द सी, क्या हो रहा था? Was turning, turning, you know, turning, क्या टर्निंग हो रहा था? Orange. The surface of the sea, तो धीरे धीरे ग्रेजुअल डेवलपमेंट, नो, इसका मतलब क्या है? वो पहले ऑरेंज नहीं था, अब क्या है? अब वो धीरे धीरे ऑरेंज हो रहा था, धीरे धीरे ऑरेंज हो रहा था। The surface of the sea was turning orange. तो this is what gradual, gradual development of an action. Development कौन सी एक्शन हो रही है? टर्निंग, टर्निंग ग्रेजुअली क्या टर्न हो रहा है वो? Orange. That's it, so simple. इसीलिए तो कहते हैं कि grammar is always the, the patient was getting restless, means patient पहले शांत है और धीरे धीरे वो रेस्टलेस हो रहा है, रेस्टलेस होता जा रहा है, रेस्टलेस होते जा रहा है, बेचैन हो रहा है। द पेशेंट वॉज बिकमिंग और गेटिंग रेस्टलेस, धीरे धीरे, नो, धीरे धीरे वो, आप समझ रहे हो, ये समझना, ये विजुअलाइज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत बार हम विजुअलाइज नहीं कर पाते, हमको लगता है कि भैया हम ऐसे ही ग्रामर सीख लेंगे और ज़िंदगी बीत जाती है, पहली से लेके बारहवीं तक, बारहवीं से लेके यूपीएससी तक, हमारी ग्रामर की ट्रैवल कभी ख़त्म नहीं हो रही है, वो चल रही है। संचा में जो ढोटा लगाते हैं ना, हमारे गांव में एक होता है वो आ, लूम होते हैं, लूम में जो ढोटा होता है वहाँ पर लगा दिया जाता है, वो बस यहाँ से वहाँ, वहाँ पर, यहाँ से वहाँ, या वहाँ से यहाँ, बस होते रहता है, कहीं जाता नहीं, आगे बढ़ ही नहीं पाता है। हमारी ग्रामर की पढ़ाई भी कुछ ऐसे ही होती है, हम आगे बढ़ ही नहीं पाती है, वो पूरी तरीके से ठप पड़ी है। और इसीलिए आज भी आपको वही basic grammar, simple past tense and past continuous tense and simple present tense and what not पढ़ाना पड़ रहा है। तो अगर आप चाहते हो कि आप सही तरीके से पढ़े तो ज़रूरी चीज़ है कि आप अपनी आंखों के सामने वो सारी बातें लेकर आ जाएं कि एक पेशेंट है आगे आँख के सामने और धीरे धीरे वो रेस्टलेस, बेचैन हो रहा है। तो धीरे धीरे बेचैन हो रहा है, इसका मतलब क्या है? वो पहले शांत है, पहले वो चुप है, पहले वो गुपचुप बैठा हुआ है, लेकिन जैसे जैसे उसको कोई दर्द हो रही है, कोई परेशानी हो रही है, कोई एसिडिटी की प्रॉब्लम है, कोई गैस्ट्रेटिक की प्रॉब्लम है, किडनी स्टोन हो गया है, तो धीरे धीरे वो क्या होगा, बेचैन हो रहा था। वो पेशेंट धीरे धीरे बेचैन हो रहा था। आप इसको क्या कर रहे हो, इसको नैरेट कर रहे हो, इसको बता रहे हो, इसको दूसरों को इंफॉर्मेशन कन्वे कर रहे हो, मैसेज दे रहे हो कि पेशेंट धीरे धीरे बेचैन हो रहा था। समंदर का जो सतह है वो धीरे धीरे ऑरेंज में तब्दील हो रही थी, बदल रही थी। ऐसी बातें जब आप अपनी आँख के सामने लेकर आओगे तो ज़रूर ये जो अंग्रेजी ग्रामर का अध्ययन, सिर्फ अंग्रेजी ग्रामर का अध्ययन नहीं बल्कि अंग्रेजी ग्रामर के अध्ययन के साथ और भी जो दूसरा आपका अध्ययन है उसको आप सही तरीके से पकड़ पाओगे, तब जाकर ये छोटी बड़ी डिग्री आप आसानी से हासिल कर सकते हो। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि अब हमें और क्या देखना चाहिए। सिंपल पास्ट और past continuous tense, you know, habitual, general, recurrent और कंप्लीट वेयर is past continuous use for. मैंने जो अभी कहा था आपसे कि simple past tense कहाँ यूज किया जाता है, जनरल, रेकरेंट और कंप्लीटेड एक्शंस और habitual actions के लिए यूज किया जाता है, राइट। हम कंपेयर, मैंने पहले ही कहा था कि आपको अगर सही तरीके से भाषा सीखनी है, ग्रामर सीखना है, तो ज़रूरी चीज़ है कि आप इसको कंपेयर करें। आप इसको कंपेयर करें बोले तो उसमें कुछ सिमिलैरिटीज ढूंढे या फिर उसमें कुछ कॉन्ट्रास्ट ढूंढे। कंपेयर का मतलब ये होता है। और जब हम, हम इसका, इस कम, इसकी तरफ जाएंगे, कंपैरिजन की तरफ जाएंगे, तो आज ना देखते हुए हम इसी बात को कल देखेंगे ताकि हम सही तरीके से इसको समझ पाए। पास्ट कंटिन्यूअस टेंस पर रुकते हैं। ऐसे ही पढ़ाई का, अपनी ग्रामर का सिलसिला इसलिए जारी रखें ताकि आप अपने दूसरे विषयों का अध्ययन भी बहुत ही आसानी से, बहुत ही आराम से, बहुत ही समझबूझ के साथ और एक सही ढंग से करने का प्रयास करें, सीखें और अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ जाएं। धन्यवाद।